हेलो स्टूडेंट्स तो यहाँ पे हमारे पास क्वेश्चन है। Consider a set of all determinants of order three with entry zero and one ठीक है? ए एक सेट है ऑल डिटर्मिनेंट्स का जिसमें ज़ीरो और वन एंट्रीज है। बी एक सबसेट है ए का consistent of determinants with values one ठीक है? तो वैल्यूज़ जो है उसकी ए सेट में जो भी डिटर्मिनेंट है उन सबका वैल्यू वन और सी भी क्या है? C is a C be the subset A consisting of C जो है वो ए का सबसेट है जिसका डिटर्मिनेंट की वैल्यू कितनी है? माइनस वन है। ठीक है तो हमारे पास एक प्रॉपर्टी होती है, आपको याद होगा कि अगर किसी एक डिटर्मिनेंट में, ठीक है, डिटर्मिनेंट के अगर हम रोज एंड कॉलम को इंटरचेंज करें, ठीक है तो यहाँ पे जो बी है, बी में जितने भी डिटर्मिनेंट है उन सबकी वैल्यू कितनी है? वन है। इसका मतलब बी में जितने भी एलिमेंट्स होंगे, ठीक है, उन सबके थ्री क्रॉस थ्री ऑर्डर का है, ठीक है तो इस टाइप का एलिमेंट हमारे पास होगा, ठीक है। इसकी वैल्यू हमारे पास कितनी है? वन है। और सी में जितने भी डिटर्मिनेंट है उन सबकी वैल्यू कितनी है? माइनस वन है। और सी में जो एलिमेंट होगा वो किस टाइप का होगा? वो भी इसी तरीके का कुछ होगा, ठीक है। लेकिन इन दोनों में अगर हम रिलेशन की बात करें इन दोनों डिटर्मिनेंट में, तो यहाँ पे आपको ये चीज़ समझ में आ रही होगी कि हमारे पास एक प्रॉपर्टी, अगर हम किसी एक रो या कॉलम को इंटरचेंज करते हैं, ठीक है, तो हमारे पास डिटर्मिनेंट की वैल्यू क्या हो जाती है? माइनस टाइम्स हो जाती है। तो इस डिटर्मिनेंट की वैल्यू वन है और इस डिटर्मिनेंट की वैल्यू माइनस वन, इसका मतलब एलिमेंट्स तो कुछ इसी टाइप के रहे होंगे, बस क्या डिफरेंस होगा? सिर्फ डिफरेंस इतना होगा कि इसमें एलिमेंट्स को आपस में क्या किया होगा उन्होंने, ए, किसी रो या कॉलम को इंटरचेंज कर दिया होगा, ठीक है। तो किसी भी दो ऑड नंबर ऑफ इंटरचेंज अगर हम करेंगे तो वहाँ से जो डिटर्मिनेंट बनता है उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, अगर इसका वन है तो इसका माइनस वन हो जाएगा। इसका मतलब क्या हो गया कि इस बी और सी में जो टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स हैं वो कितना होगा, number of elements in A B और number of elements in C आपस में क्या होंगे, इक्वल होंगे, ठीक है, क्योंकि बस वो रो और कॉलम का इंटरचेंज हुआ होगा, ठीक है। इसका मतलब क्या हो गया, B has as many as elements as C, ठीक है। तो आप यहाँ पे बी ऑप्शन को मार्क कर सकते हो, ठीक है।